हेलो एवरिवन, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एकदम यूनीक एंटीस्टी छोले की रेसपी, वीडियो को एंड तक जरूर से देखे यहाँ पर मैंने 200 ग्राम छोले ले लिए हैं, अब इसे एक बाउल में डाल देंगे अच्छे से 2-3 पानी से वाश कर लेंगे अब इसमें हम पानी डाल देंगे और 7-8 गंटे सोख हो जाने देंगे मैं इसे ओवरनाइट सोख कर रही हूँ हमारे छोले अच्छे से सोख हो चुके हैं, इसके पानी को छान ले अब एक कोई साभी कपड़ा ले ले और 1-2 पीस्पून चाय पत्ती डाल देंगे हम पोटली रेडी कर रहे हैं छोले में डालने के लिए एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे चार लॉंग डाल देंगे चार काले मिर्च डाल देंगे इसे चोले में एक खटासी आजाएगी यह आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा अब इसे अच्छे से बांध देंगे इसे आपके चोले का कलर और स्वाद एक तम रेस्टोरेंट जैसा आएगा वीडियो में बने रहे आगे और भी ट्विस्ट के साथ इस रेसिपी को मैं बनाने वाली हूँ अब एक कोकर ले लेंगे उसमें सारे चोले सोकी हुए डाल देंगे हम पोटली को डाल देंगे एक टीस्पून नमक डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा पिंच ओफ बेकिंग सोडा डाल देंगे इससे आपके छोले अच्चे से कोख हो जाएंगे और कच्चे नहीं रहेंगे अब मैं दो गलाच अतना पानी डाल दूँगी कुकर का डकन लगाकर छी से साथ सीटी मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगा लेंगे हम कुकर ठंडा हो चुका है इसे खोल कर चेक कर लेंगे आप देख सकते हैं हमारी चोले अच्चे से कुक हो चुके हैं इसे इस तरीके से दबा कर चेक कर लें ये अच्चे से कुक हो चुके हैं इसे निकाल ले एक बाउल में अब एक पान ले लेंगे पान स्पून तील डाल दे अब एक तेजपत्ता डाल देंगे एक टुकड़ा दालचीनी का डाल देंगे दो हरी इलाईची डाल देंगे चार लौंग डाल देंगे तीन चार काली मेर्च डाल देंगे दो खड़ा लाल मेर्च डाल देंगे थोड़ी वेर भुल लेंगे अब एक टीस्पून जीरा डाल देंगे एक चौथाई टीस्पून हिंग डाल देंगे चलाली थोड़ा सा मैं अजवाईन डाल रही हूँ जिसे छोले अच्चे से हमें डाइजेस्ट हो जाए अब मैं अद्रक और मिर्ची को कूट कर इसका पेस्ट बना कर डाल रही हूँ अच्चे से भून लेंगे थोड़ी दे अब हम टमाटर की प्योरी डाल देंगे मैंने पांच से छे टमाटर को क्रश कर लिया है नमक स्वाद अनुसार डाल दे अच्छे से चला दे अब धक कर चार से पांच मिनट मीडियम फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे टमाटर को पांच मिनट बाद हमारी तमाटर थोड़ी पक चुके हैं अब मसाला कर लिएंगे दो टीस्पून धन्या पाउडर डाल देंगे देड़ टीस्पून जता हम लान मिर्च पाउडर डाल देंगे हाफ टीस्पून हाल्दी डाल देंगे एक टीस्पून आमचुर पाउडर डाल देंगे सबी को अच्छे से चला ले अगर आपको ये रेसपी पसंद आ रही है तो लाइक जरूर से करे अब धक कर मीडियम फ्लेम पर जब तक ग्रेवी गाड़ी नहीं हो जाती पकाले बीच बीच में चलाते रहे हमारी ग्रेवी गाड़ी हो चुकी है साइड में टेल छोट दिया है ग्रेवी ने अब इसे अच्छे से चला ले अब मैंने थोड़े छोले को मैश कर लिया है इसे ग्रेवी में डाल देंगे इससे आपके छोले एक तम थिक बनेंगे और टीस पीस का बढ़ जाएगा अगर अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से सब्सक्राइब कर ले अब हमारे कोकी होए छोले डाल देंगे छोले के सिर्फ तीन चर्स कल्ची पानी डालूंगे मैं ग्रेवी में अब सभी को अच्छे से मिक्स कर ले ढग कर पांच मिनिट मीडियम चु लो फ्लेम पर पका लेंगे हमारे छोले पक चुके हैं अब हम हाफ तीस्पून चतना इसमें गरम मसाला डाल देंगे हाफ तीस्पून चोले मसाला डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी हातों में मसल कर डाल दें इसे चोले का स्वाथ दो गुना बढ़ जाता है यह बिल्कुल ऑप्शनल है आप इसे स्किप कर सकते हैं तर यह पत्ते से गानिश करके चला ले अब इसमें हम उपर से तड़का लगा लेंगे इस छोले को आप भटूरे के साथ ट्राय करें यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं हेल्दी गेगो के आटे के भटूरे की रेसिपी की लिंक आपको वीडियो के एंड और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी चेक जरूर से करें तड़के के लिए चार स्पून घी ले लेंगे घी को अच्छे से गरम कर लेंगे हाफ टी स्पून हिंक डाल दे अद्रक के पतले लाचे डाल देंगे इससे चोले का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा फ्लेम आफ कर देंगे अब दो हरे मिर्च डाल देंगे और छोले पर तड़का लगा दे हमारा टेस्टी छोले बनकर रेडी है गरमा गरम इसे सर्फ कर ले अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर से करें शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले नोटिफिकेशन बेल जरूर से दबाए ताकि मेरी हर रेसिपी आप तक पहुँचती रहे थांक यू सो मच पर यूर ताइम और वॉचिंग दिस वीडियो झाल करें दिस वीडियो